हम लोग प्रेरितों प्रेरितों एक अध्याय उसका आठ पद देखेंगे। प्रेरितों अध्याय एक और उसका आठ पद। यहां पे इस प्रकार से लिखा हुआ है, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे। लिखा है जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा। कौन आएगा? तेजी के साथ बोले, जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे। हालेलुया। मेरे प्रियो, yeshu mashi जब इस धरती पर से उठाया गया, उसका स्वर्गारोहण हुआ, जब वो आसमान जो स्वर्ग के लिए उठा लिया गया, उसके बाद yeshu mashi बता रहा था अपने चेलों से कि तुम बाट जोहना। एक का चार खोलें, यहां पे लिखा इस प्रकार से, और उनसे मिलकर उन्हें आज्ञा दी। yeshu mashi अपने चेलों को आज्ञा दिया कि यरूशलेम को ना छोड़ो, परंतु पिता की उस प्रतिज्ञा के पूरे होने की बाट जोहते रहो जिसकी चर्चा तुम मुझसे सुन चुके हो। और उन्होंने इकट्ठे होकर, छह पद, उन्होंने इकट्ठे होकर उससे पूछा, हे प्रभु, क्या तू इज़राइल इसी समय इज़राइल को राज्य फेर देगा? उसने उनसे कहा, उन समयों या कालों को जानना जिनको पिता ने अपने ही अधिकार में रखा है, तुम्हारा काम नहीं। आठ पद में लिखा है, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ्य पाओगे और यरूशलेम, सारे यहूदियां, सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक मेरे गवाह होंगे। हालेलुया। इसका मतलब है कि जब तक पवित्र आत्मा आपके जीवन में नहीं आएगा तब तक आप सामर्थ्य नहीं पा सकते हैं। हालेलुया। मेरे प्रियो, पवित्र आत्मा एक सहायक है।
और वो जब आता है तब हमें सामर्थ्य देता है। सामर्थ्य का मतलब केवल ये नहीं कि आप अंधों की आंखें खोल सकें। सामर्थ्य केवल ये नहीं कि आप जो लंगड़े हैं उनको चला सके। सामर्थ्य केवल ये नहीं है कि आप दुष्टात्मा को निकाल सके। हां, यह सामर्थ्य है कि आप अद्भुत काम कर रहे हैं। सामर्थ्य के काम यानी अंधों को आंखें दे रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं तो दुष्टात्मा निकल रही हैं, आपके प्रार्थना करने से मुर्दे भी जिलाए जा रहे हैं। यह सामर्थ्य है और यह होता तभी है जब पवित्र आत्मा आपके जीवन पे आ करके नियंत्रण लेता है। क्योंकि बाइबल बताता है कि जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तभी तुम सामर्थ्य पाओगे। हालेलुया। केवल अद्भुत काम करने की सामर्थ्य नहीं, बल्कि आपको वो सामर्थ्य देगा, आप आत्मिक तौर से भी बढ़ सकते हैं। और आप जो भी इस समय आप अपने शारीरिक रूप में जो भी आप काम करना चाहते हैं, वो चाहे आपका बिजनेस हो या फिर आप अपने परिवार में एक अच्छा माहौल चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मेरा परिवार हमेशा आनंदित रहे, लड़ाई झगड़ा ना हो, मेरे परिवार के कोई व्यक्ति व्यभिचार की उन बातों में ना जाए, झूठी बातों में ना जाए। आप चाहते हैं कि मेरा बच्चा, मेरा बेटा एक अच्छा पढ़ लिख के जॉब करे, इन सब कामों में भी पवित्र आत्मा आपको सामर्थ्य देगा। हालेलुया। यदि आप किसी विषय पर तैयारी कर रहे हैं, आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि प्रभु मुझे कोई गवर्नमेंट जॉब दे, तो मैं बताना चाहता हूं यह भी पवित्र आत्मा के द्वारा संभव है। हालेलुया। क्योंकि जब पवित्र आत्मा आएगा तब मुझे सामर्थ्य मिलेगी। उस सामर्थ्य में आपकी हर एक जरूरतें हैं। आप अपने परिवार को सुंदर देखना चाहते हैं तो पवित्र आत्मा जरूर ही है आपके परिवार में, क्योंकि जब आपके परिवार में पवित्र आत्मा आएगा तो वो आपके परिवार को पाप से बचने की सामर्थ्य देगा, आपको बुरे काम करने से बचने का वो सामर्थ्य देगा, आपके बुद्धि को बढ़ाएगा। हालेलुया। आप यदि आप कमजोर हैं, किसी से बात नहीं कर पाते, आपको डर लगता है, आपके सामने कोई बड़ा अधिकारी आके आपसे बात करे, आपको हड़बड़ाहट आती है, आप कुछ बोल नहीं सकते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं उन वक्त में भी यदि आपके पास पवित्र आत्मा है तो वो सामर्थ्य दिखेगा। आप संसार के हर व्यक्तियों से बात कर सकते हैं। हालेलुया।
जब पवित्र आत्मा आएगा तब हमारे अंदर सामर्थ आएगी। हालेलुया। आपके जीवन में बदलाव कब होता है? जब आप yeshu mashi को ग्रहण करते हैं और पवित्र आत्मा आपके जीवन में जाता है और आपको कायल करता है। आप अपने जो आपने पाप किया है वो आपको कैसे आपके जीवन में महसूस होता है, मैं आपको बताऊं, वो पवित्र आत्मा ही है जो आपको अंदर से डालता है कि जो मैंने पाप किया है मैं उसको मानूं और छोड़ दूं। हालेलुया। पवित्र आत्मा ही है, जब वो आपके जीवन में आएगा तो आपको कोई भी सताए, आपको गाली दे, आप उसको क्षमा कर सकते हैं। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? हालेलुया। ध्यान से सुनिए। आप पिता के बारे में जानते हैं, पुत्र yeshu mashi के बारे में जानते हैं, पवित्र आत्मा के बारे में भी जानिए। हालेलुया। क्योंकि ये तीनों एक हैं, इसको बोलते हैं त्रिएक परमेश्वर। हालेलुया। देखिए, जो आप पुराने नियम में पढ़ेंगे उसमें ज्यादातर आप पिता की चर्चा को सुनते हैं, पिता परमेश्वर यहोवा की चर्चा। वो चाहे मूसा से बात किया हो, अब्राहम से बात किया हो, और भी जो भी नबी थे, जो भी परमेश्वर के उस समय दास थे, जो भी भविष्यवक्ता थे, उन सब से परमेश्वर खुद बात करता था। नए नियम में जो सुसमाचार की चार किताबें हैं, आप उसमें पढ़ेंगे तो yeshu mashi खुद बातें करता था। मतलब कि परमेश्वर पिता पहले बात करता आया, फिर उसके बाद पुत्र बात करता आया, जिसे हम yeshu mashi कहते हैं, जो हमारे जीवन का उद्धार करता है। लेकिन ये वो समय है, प्रेरितों के समय से जो स्टार्ट हुआ है, वो है पवित्र आत्मा। हालेलुया। देखिए, परमेश्वर पिता के समय में भी पवित्र आत्मा काम करता था, yeshu mashi के समय में भी पवित्र आत्मा काम करता था। लेकिन आप प्रेरितों किताब में पढ़ेंगे तो उसमें सबसे ज्यादा पवित्र आत्मा की चर्चा की गई है, क्योंकि प्रेरितों के किताब से ही वो पवित्र आत्मा का जो मोमेंट है वो स्टार्ट हुआ है। वहीं से ही पवित्र आत्मा का ये काम शुरू हुआ और ज्यादातर आप प्रेरितों के किताब से पवित्र आत्मा के बारे में जान सकते हैं। मैं किसी पास्टर से सुन करके नहीं बता रहा हूं आपको, रियली मैं इसे हम प्रार्थना में बैठ करके सीख करके आपको सिखा रहे हैं। हालेलुया। और ये मेरा विश्वास है जितने लोग आज सुनेंगे ध्यान से, जिन्होंने पवित्र आत्मा नहीं पाया है वो आज के दिन में पाएंगे।
हालेलुया। क्योंकि बाइबल बताता है जब पतरस प्रचार कर रहा था, सुनने वालों पर पवित्र आत्मा आया। वो ऐसे सुनने वालों पर नहीं कि बाहर भी कान लगाए हैं, सो भी रहे हैं, ऐसे लोगों पर नहीं, उन लोगों पर बाइबल बताता है जो सुन रहे थे। यदि आप ध्यान से सुनेंगे तो आज आप पवित्र आत्मा को पाएंगे, और जब पवित्र आत्मा आएगा तो सामर्थ भी आएगा। आप में से कई लोग होंगे जो सोचते होंगे कि मुझे जो एक पाप की परिस्थिति है, जो भी विचार है वो बार बार खींचता है और मैं बच नहीं पाता हूं। मैं आपको बताना चाहता हूं, यदि आप चाहते हैं बचने के लिए तो, जो बचना नहीं चाहते उनसे हम नहीं कहते, लेकिन यदि आप ठानते हैं मैं सोचता हूं मेरे विचार में अच्छा सोच रहे, मैं किसी को देख के मेरे अंदर व्यभिचार की बातें ना आए, तो मैं आपको बताना चाहता हूं आज पवित्र आत्मा आपके लिए ये बात को संभव करेगा। आप उन बातों से आजाद होंगे, आप उन बातों से आजाद होंगे yeshu mashi के नाम में। हालेलुया। पवित्र आत्मा ही है जो आपको सामर्थ्य देगा। यदि आप अपने बुद्धि को विकसित करना चाहते हैं, अच्छे व्यक्ति बनना चाहते हैं कि आपके सामने कोई बात करे तो उसको लगे कि ये yeshu mashi में है। आपको पता है कि जब पतरस और यूहन्ना इतने साहस के साथ यीशु के बारे में हर एक बड़े लोगों के सामने बात कर रहे थे, कोई भी बड़ा अधिकारी क्यों ना हो, बाइबल बताता है वो ऐसे बात कर रहे थे जैसे बहुत पढ़े लिखे हों, लेकिन सब के सब अनपढ़ थे, मछली पकड़ने वाले थे जो yeshu mashi के चेले थे। लेकिन जब प्रेरितों दो अध्याय में पवित्र आत्मा आया तो उनके अंदर बुद्धि आई, उनके अंदर वो सामर्थ्य के काम करने की ताकत आई जो उन्हें कभी रोक नहीं पाई।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं, ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।